आज का हमारा टॉपिक है MICR। अगर इसकी फुल फॉर्म पूछी जाए तो मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, ये इसकी फुल फॉर्म होगी MICR की। MICR आखिर यूज कहाँ आता है? MICR के बारे में आप ये समझे कि अगर आप बैंक में चेक की अगर बात करते हैं, बैंक में किसी डॉक्यूमेंट की अगर बात करते हैं, तो आप ये समझे कि उस बैंक के डॉक्यूमेंट में एक स्पेशल इंक का उपयोग लिया जाता है, एक स्पेशल स्टाइल का उपयोग लिया जाता है, जो कि MICR device के द्वारा रीड की जाती है। सबसे पहली बार ये 1957 के अंदर फ्रांस के अंदर CMC 7 फॉन्ट का क्रिएट किया गया था, और वो किसने किया था? ग्रुप बोल के द्वारा किया गया था। अब इस MICR जो भी रिप्रेजेंटेशन है उसके अंदर देखिए फर्स्ट 3 डिजिट जो है वो सिटी कोड के लिए होते हैं, नेक्स्ट 3 डिजिट जो है बैंक कोड के लिए रहते हैं, और नेक्स्ट 3 डिजिट से हमें ये पता लगता है कि ब्रांच का कोड क्या है। अगर कोई पूछे कि MICR के फॉन्ट कौन से है या वो कितने कैरेक्टर के होते हैं, तो आप बताएंगे E13B, ये 14 कैरेक्टर का होता है, और CMC 7 जो है वो 15 कैरेक्टर का होता है, और ये बार कोड फॉर्मेट होता है। इसी तरह से अगर आप आगे बात करते हैं तो मैग्नेटिक इंक और टोनर जो है वो एकदम पर्टिकुलर आयरन ऑक्साइड का उपयोग लेके हर एक बैंक का एक पर्टिकुलर होता है, उसी का ही उपयोग उसके बैंक के अकॉर्डिंग लिया जाता है। अब देखिए MICR जो चेक होता है वो CBSI होता है। CBSI की अगर फुल फॉर्म पूछी जाए तो क्लियरली बैंक स्पेसिफिकेशन रूल्स को फॉलो करता है। MICR जो है वो 9 डिजिट का एक कोड होता है।